नोबल प्राइज बारे तुसी कितुना कितुन जरूर सुनिया हुएगा पर की गल्ट वानू ऐस गल्दा पता है पर इगे नोबल प्राइज जितन वाले नू किना पैसा मिल्दा है ते एक सो भाई वरे लंगन तो बाद वी ए अमाउंट जड़ी है ए रकम जड़ी है एनाम जड़ा है ए हर साल लोकानों मिलदा रहनदा है पर इस तो पहला से तो अनो दसांगे पई नोबल पराइस जड़ा है नोबल एनाम जड़ा है ओ किस तरीके दिना चुरू होया ए गल है जी उन्नीवी सदी दी एक बंदा सी जड़ाना सी अल्फरेट नोबल ए यॉरप दे मुलक स्वेडन दे विच रहनदा सी ते ए गल है आज तो एक सो चब्वी वरे पहले दी दिसंबर 1896 दे विच ए चड़ाई कर गया फौत हो गया ओन ए जड़ा अल्फरेट नोबल स एन्ने सारी उमर असरा बना के बुरूद बना के ते एन्नों वेच के बहुत सारा पैसा कठा की था बल्के तुसी आग साकते हो पही बाम दमाकियां दे वेच जड़ा इस्तमाल होंदा है डैनामैट ओ भी अल्फरेट नोबल नहीं एजाद कीता सी होन आख्या जन्दा है प पही सारी उमर ते मैं तबाई दी ये शैमा बनादा रहे हैं होन कुछ अजैई शै करनी चाहिए जड़ी के लोकां दी बेतरी वास्ते होवे इंसाना दी बेतरी वास्ते होवे एन्ने 1895 दे वेच अपनी तीसरी ते आखरी वसीयत लिखी जिन वेच उन्ने लिखिया के मेरी वरास्त जड़ी है ओ मेरे आल्दवाले दे लोकां दी नौकरां दे वीच तक्सीम करन दो बाद जड़ी बाकी रकम बचे ओ सेकुरिटीज दे वेच इंवेस्ट कर दीती जावे ने तो आनू दसी ये पई सेकुरिटीज की शाय है सेकुरिटीज दरसल किसे वी ऐसे कारोब तानू लबदा रहनदा है स्कूरिटीज जड़ा है ए आम तोर दे उते बिजनेस वर्ड दे अंदर यानि कारोबारी दुनिया दे अंदर प्राइस बांड हो गए शेयर्स हो गए एह हुजे कारोबारां वास्ते इस्तमाल कीता जानदा है ते अल्फरेड नोबल ने बड़े राम देनाल अपनी सरमाया कारी जड़ी सी अपना पैसा जड़ा सी उन्हें आखेया पई पांची शोबे ऐसे ने जड़े इंसानिय दे पलेले काम कार रहे ने ते उन्हा दे विच ए तक्सीम कीता जावे यानि ऐ ओदी वसीयत सी होन हर साल जड़ा है अल्फरेड दी जड़ी सरमाया कारी है जड़ी इन्वेस्टमेंट है ओदे उत्ते जड़ा सूध लबदा है उन्हों नोबल प्राइस जतन वाले अंदे विच तक्सीम कीता जानदा है उन्हों तुसी आग साग दे हो पई इन्टरस्ट यानि सूध द लफज जड़ा है ओ आख्या जानदा है पई वसीयत दे विच अल्फरेड नोबल ने ही इस्तमाल कीता सी यानि ऐ दे विच कोई प्राफट या मनाफ़े वगरे दना ना नहीं सी हैगा उन्हों नोबल प्राइस दी जड़ी अफिशल वेबसाइट है ओ दे मताबक अल्फरेड नोबल ने जड़ी वसीयत कीती ओ दे विच ओ रकम जड़ी है ओ इकत्ती मिलियन या तेन करोड दस लक स्विस क्राउन तों बहुती सी उन्हों 1901 दे विच पहली वारी ऐस फण दे वेच पांज शोबे जड़े सन यानि फजिक्स हो गई कमिस्टरी, अदब यानि लिटरेचर, अमन ते मेडिकल दे शोबे अनू अनाम देते गए पहले पहले थे पंचोबे जड़े सी, उन्हा देविच नोबल एनाम तक्सीम कीता जानदा सी, पर 1969 देविच एकनॉमिक्स नूवी नोबल प्राइस दी जड़ी लिस्ट सी, वो देविच शामल कर लिया गया, यानि तुसी आग साग देओ के हून एना दी तदाद जड़ी है से 6 होगई है, उन्हा तुआड़े जेन देविच एक गालांदी होवेगी, परिह ऐसे नाम ती रिकम किनी है, होनो नोबल प्राइस जितनवाले नूँ या कोई तन्जीम जड़ी है, उन्हां एन्भा फ्राइस दी जड़ी उन्हादा गोल्ड मेडल, डिप्लोमा, सैटिफ पाई दे वेच एक नोबल प्राइस जड़ा है ओधी रकम 10 मिलियन या 1 करोड स्विस क्राउन ऐ तै कीती गई सी ते जे तुसी पीस ते हवाले देनाल अमन दे शोबे दे वेच तेन लोग का ने नोबल प्राइस जित्या है ते ऐस रकम नो तिनना दे वेच बराबर तक्सीम क कर दिता जानदा है यानि ए रकम 9 लक डालर तो बहुती बाण दी है ते जे रपईयां दे वेच वेखिए ते ऐ तक्रीबन कोई 3-4 करोड रपईया बाण दी है ऐसी इंफर्मेशन नोबल प्राइस दे बारे दे वेच किनने शुरू कीता किदों तो शुरू होया ते हाले तक कि इस तरीके दिनाल चल्दा आ रहा है उमीद कर दे हां तो अनुसाड़ी ए इंफर्मेशन पसांदाई होवेगी